जनपद में धंतीरस, दीपावली, छट पूजा और गोवर्दन पूजा का तियोहार को सकुसल संपन्नी कराने के लिए पुलिस प्रिशासन पूरी तरह से तयार है जिसके संबंद में SSP जॉक्टर गॉरफ गुरवर ने बताय कि आगामी तियोहार को देखते हुए सभी पुलिस कर्मी के अधिकारियों को और सभी थाना प्रभारियों को निर्देशित किया गया है कि सुरक्षा का पुक्ता इंतिजाम किया जाए बाजारों में भीर भार वाली जगों पर तदा अपराद करने वाले व्यक्तियों की उपर सतर कदिश्टी बनाए रखे और उनके उपर कठोड कारिवाई करें उन्होंने कहा कि सभी थानों को अतरिक्त फोर्स आवंटित कर दिया गया है पिकेट, बैरियर, फ्लैक मार्च और रूट मार्च के माध्यम से सुदिर्न इंतिजाम किया जा रहा है इसके साथ ही बाहर से भी और फोर्स मंगाए गये हैं इस संबंध में गुरखपूर नियूस से बात करते वे एससपी जॉक्टर कौरव कुरवार ने कहा देखे आगामे दिनों में जो भी परव और तेवार जैसे की दंतेरस, दिवाली, वर्दन पूजा, चटपूजा जो मनाए जाने हैं उस संबंध में पुलिस के सभी अधिकारियों को, गुरखपूर के सभी पुलिस कर्मियों, कुथाना पुरवारियों को यह दिशा निर्देश दिये गए हैं कि सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम किये जाएं भीड़ भड़ वाले जो इलाके हैं, जहां पर महिलाओं का, बच्चों का, बजर्गों का, और आम जन मानस का, जहां पर आवागमन होता है यहां पर मार्किट करने के लिए लोग आते हैं, वहाँ पर सतरक दिश्टी बनाए रखें अपराद करने वाले व्यक्तियों के उपर सतरक दिश्टी बनाके रखें, उनके उपर कटोर कारवाई करें और एक सोहार्द कुन महौल में यह सभी तिवहार बड़े हर्शो उल्ला से मनाये जाएं मैं आपके माध्यम से सभी जनपदवासियों को अगामी त्यवहार दिपाबली की बहुत पहुत शुब कामना है सब कितने को फ़ोर्स है वो आवंटित कर दी गई है, उनके यहाँ पर प्रिकेट और बैरियर के माध्यम से प्लस जो पैदल गष्ट और रूट मार्च और फ्लैग मार्च के माध्यम से सुरक्षा के सुद्रेट इनत्याम किये जा रहे है यह हमारे पास बाहर से फोर्स प्राप्त होई है उसको भी डिप्लॉय किया गया